गाइज अनॉनिमिस गुरुधी चानल के न दो प्रकार के विवर्स हैं आप सबको पता होगा पहले हैं मेरे वो विवर्स जो मेरी शाक टैंग की विडियो के लिए मेरे साथ हैं दूसरे वो जो घडी की विडियो के लिए मेरे साथ हैं शाक टैंग की विडियो के लिए मेरे स तो आज हम देखेंगे हमारे फेवर शाक की सारी घडियां वो क्या घड़ी पहनते हैं, कौन सा मॉडल है, कितने की आती है, लेकिन वीडियो स्टार्ट करेंगा है, उसके पहले कस्टमरी क्रिस्वाच है, आज मैं पहना हूँ मेरी ओरियंट की मेको टू वाच, इस पे हम आज मैं पूछते हो तो मैं बता देता हूँ, तो गैज वीडियो स्टार्ट की जाएगी विट दे लेजेंड, दे मान हिमसेल, कॉमित दे मान, कॉमित दे लेजेंड, वो आदमी, जो सीजन टू में ना होते हुए भी, उसी की बाद सीजन टू में हर जाएके हो रही थी, य यहां आएज एक बाद में ऐस्टर आशनीर कोव आज आशनीर गोवर गैज अशनीर कोवर गैज इस अ नाहीं प्ली प्ली मल्टी मुली बिलियोन अरे इस फोटो में आप देख सकते हैं अशनीर अज वैरी एक पैसे लॉओ एक घडी में इडनिस्फाइगर पाय और पाया was this this is the Rolex Datejust reference 126201 इसकी कुरेंट मार्केट प्राइस है गाइस दस लाख बतित हजार रुपए इतना पैसा है भाई और भाई का देखा है अपने हिसाब किताब है उसका लेकिन इस फोटो में इस वेरिंग देजस अपने पैसा है अच्छी अंडर्स्टेटेटेट ड्रेस वाच आप इसको कह सकते हो अब अशनीर की बात आ रही है तो अशनीर का भाई अमन कहां पीछ रहेगा राइड तो गैस नेक्ट वी हब अमन और अमन का गैस यह जो स्टाइल आपने देखा होगा ना घड़ी को ऐसे पहनने का यह काफी फेमिस हुआ है अब अभी भी आप देखोगे कोई भी पिछ मे गड़ी को ऐसे अपने हाथ में आगे लगा के रखता है इस सीजन में तो ही इस वेरिंग अलॉट आफ इस ओन कंपनी वाच वो बोट की घड़ियां पहन रहा है इस सीजन में लेकिन पिछले सीजन में गाईज यूस्ट वेपर वाच इसमें आप देख सकते हो इस फोटो मे वाच इस दुझ करते है इस ऑड़ तेख होयर अक्वा रच गड़ी इसकी मार्क प्राइस है गाई अर्तिसलाग त्रहेसाट हजार रुपे अच्छ अवेश अवेश वाच एवेश वेश वाच अविश फैमिस वाच अवर्ल गोस वेरी वेल तरह वाच वेश अमन्स परसनल इस फोटो में आप देख सकते हो गाइस जो पहना है वो है Rolex की Oyster Perpetual reference 12600 with a current market price of 8,84,000 रुपीज and guys मैं हर बार बता चुका हूँ Anupam Mittal मेरे को सबसे जादा सौटेट शाक लगता है ये बंदा start-up बना रहा था 20 साल पहले जब start-up word exist नहीं करता था and that's why I think he brings a lot of depth, a lot of seriousness and a lot of authenticity to what he says Anupam will forever be for me my favorite shark so this was Anupam Mittal's Rolex Oyster Perpetual reference 12600 guys now moving to the women judges of Shark Tank हमारे साथ है Namita and Gazal अलग इसमें ने विनीता को cover नहीं किया है guys क्योंकि विनीता की कोई भी photo मुझे कोई घडी नहीं देखी I don't think she wears watches but Namita and Gazal काफी अपने fashion statement को लेके काफी particular रहती है मैंने observe किया है and they have been wearing this watch on multiple occasions आप देख सकते हो यह वाली घडी pattern में आपको similarity देखे की band type का है this is a very very famous watch called Serpenti by Bulgari Bulgari Serpenti this is the tubo gas variant of that watch यह पूरा, it's less of a watch more of a jewelry and यह पूरा diamonds का और gold का पूरा हिसाब किताब है इसकी market price है guys 38,63,000 रुपए and आप देखना guys आप कभी भी photograph देखोगे न even from Bollywood celebrities आप चेक कर लेना कभी देखोगे तो यह watch बहुत common बहुत popular luxury watch बन गई आजए पर इंडिया में so this is the Bulgari Serpenti Tubogas current market price 38,63,000 रुपए being won by both Namita and Gazal Alag and lastly moving to the last shark and the most famous and the most popular shark as per the common opinion which I see which is Piyush Bansal and Piyush guys इसमें पहना है जो आप देख सकते हो क्या पहना है Piyush is wearing this and you know my opinion for this right I will not speak much about this what Piyush is wearing and again it's his personal call to wear this watch but मेरे लिए यह smart watches क्या होती है you all know so that's why for me the market price of this watch is this and I'm sure he has a good collection of other watches as well लेके मुझे जो फोटोग्राफ मेरी पहना था so guys these were the watches of Shark Tank India Judges again season 2 is nothing like season 1 and I know a lot of you are very disappointed with the Melodrama and the Saadbahu thing which is happening as well but ठीक है काफी सार अच्छे प्रोडक्स आए है मैंने कुछ तो कवर किये है कुछ और मैं कवर करने वाला हूँ so you'll see a lot of videos in the upcoming week खतम हो गया season 2 कल उसका last episode था season 2 का and guys let's open season 2 का drama खतम हो जाए season 3 में we come back to what made season 1 good was authenticity and rawness of the thing and rather than this scripted Saadbahu drama so guys thanks for watching वीडियो अच्छी लगी तो लाइक करना नहीं अच्छी लगी पर क्यों अच्छी लगी शाक टैंग भी वाच्छी लगी सबको अच्छी लगनी है लेकिन अगर तब भी किसको अच्छी नहीं लगती तो दो बाट इस लाइक करना चैनल सुस्क्राइब करते अरब तक नहीं की है बहुत वीडियो आच्छी की बहुत आने वाले and guys आप देखो आप तो शाटाइड इंडिया के जज़ित नहीं हो अपन नॉर्मल इंसान है अपना दिन चरिया का काम करते है but that doesn't mean you cannot have a good watch collection हमने इस चैनल पे कितनी बार बात की है आपको 10 लाग, 20 लाग लगाने की ज़रुवत नहीं है हजार, दो, हजार, तीन, हजार में एक से घड़ियां आती है इतनी सारी घड़ियां आती है, इतनी बार बात की, बार बार बात की, हर बार बात की है कुछ लिंक्स है, डिस्क्रिप्शन में आप वो चेक आउट कर लो अपने watch store पर जाके देखोगा, देख से घड़ियां आती है अपने watch collection बिल्ड करना स्टार्ट कीजिए, अच्छी watches में इंवेस्ट कीजिए classic timeless pieces में इंवेस्ट कीजिए लेकिन smart watch ये कच्रों से दो रही है थाइस वो वाचिंग, टेक केर, तिल दे नेक्स टाइम, स्टे सिफ